Mobile phone है ना एक ऐसी चीज़ है जिसने हम सबकी जो ज़िंदगी को काफ़ी ज़्यादा आसान बना दी और smartphone के दम पे हम पूरी दुनिया से कनेक्ट रह सकते हैं। और एक तरह से देखा तो उसका हम यूज़ एंटरटेनमेंट के लिए भी कर सकते हैं, स्टडी के पर्पज़ के लिए कर सकते हैं और काफ़ी सारे लोग तो ऐसे कि जिनका जो बिजनेस है वो भी smartphone के ऊपर डिपेंड करता है। लेकिन smartphone के देखा है तो पॉजिटिव साइड्स काफ़ी सारे हैं, लेकिन जो काफ़ी बड़ा नेगेटिव साइड है ना जिसको हम सब लोग इग्नोर कर देते हैं वो है smartphone का addiction. यानी कि लोगों को एक तरह से देखा जाए तो लत लग चुकी है smartphone की, जैसे किसी दूसरी चीज़ की लगती है। अब देखा जाए तो smartphone एक अच्छी चीज़ है, लेकिन जब उसको आप हद से ज़्यादा यूज़ कर लेते हो ना तब यहाँ पे प्रॉब्लम की शुरुआत होती है। चलिए आज इस वीडियो में बात करते हैं एग्जैक्टली addiction क्या है और इससे छुटकारा कैसे पाया जा सकता है और जो बड़ी बड़ी smartphone कंपनीज है एप्पल, गूगल जैसी, वो यहाँ पे क्या चीज़ें कर रही हैं। तो वीडियो अगर आप लोग को पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक करना, अपने दोस्त साथ भी शेयर करना जो smartphone का हद से ज़्यादा यूज़ करते हैं। सबसे पहली बात आती है आखिर smartphone addiction होता क्या है। वेल, किसी भी चीज़ को अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा यूज़ करने लगते हो ना तब ये प्रॉब्लम आती है। मतलब कि आप अपना खुद का जो यूजेज पैटर्न है वो देख सकते हो कि एग्जैक्टली एक दिन के अंदर आपको स्क्रीन ऑन टाइम कितना है, या फिर Digital Well Being एक काफ़ी अच्छा फीचर दे रखा है mobile phone के अंदर जिसका यूज़ करके आप पता कर सकते हो कि आपने कितनी बार फ़ोन को अनलॉक किया है, आप कितने कौन कौन सी ऐप्स में कितना टाइम स्पेंड किया है, कौन सी ऐप्स आपको ज़्यादा यूज़ कर रहे हो और एग्जैक्टली आपके फ़ोन के अंदर कितनी बार नोटिफिकेशन है, सारा डेटा आपको वहाँ देखने को मिल जाएगा। और जब आप लोग को लगे कि किसी भी पर्टिकुलर ऐप पे आप ज़रूरत से ज़्यादा टाइम स्पेंड कर रहे हो, शायद वहाँ पे प्रॉब्लम आती है। यानी काफ़ी सारी सोशल मीडिया ऐप्स हैं जहाँ पे आप घंटों घंटों स्पेंड कर सकते हो। कुछ ऐप्स होती है चलो जहाँ पे आपकी ज़रूरत पड़ रही है, कुछ आप सीखना चाहते हो, एजुकेशन पर्पस के लिए करो तो वहाँ पे चीज़ समझ में भी आती है। लेकिन कोई सी भी ऐप जहाँ पे हो सकता है दस पंद्रह मिनट ही यूज़ करो दिन के अंदर तो वही सफिशिएंट रहता है, लेकिन उसके अंदर आप घंटों घंटों अगर स्पेंड कर रहे हो ये एक प्रॉब्लम हो जाती है। इवन smartphone addiction पता लगाने का सबसे अच्छा तरीका ये भी है कि आप जब रोज सुबह उठते हो ना तो वहां पे आप ये चेक करो कि एग्जैक्टली आप उसके बाद कितने टाइम के बाद mobile phone को अपने हाथ में लेते हो। क्या उठते साथ ही आप mobile phone को अनलॉक करके नोटिफिकेशन चेक करते हो या फिर कुछ घंटों के बाद या फिर थोड़े के टाइम के बाद आप इस चीज़ को एक्सेस करते हो। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इवन रात को सोने से पहले क्या आप mobile phone की स्क्रीन देख के सोते हो या क्या, ये कुछ ऐसी छोटी छोटी चीज़ें जिससे पता लगता है कि एग्जैक्टली आप addiction के शिकार हो या नहीं हो। अब देखा तो कोई ऐसी कोई नई चीज़ नहीं है जो ऐसी टेक्नोलॉजी बेस्ड addiction होता है। इससे पहले नाइन्टीज़ के अंदर टेक्नोलॉजी बेस्ड addiction को पहली बार फाउंड किया गया था और उस समय देखा गया था कि लोगों को वॉकमैन के साथ भी था, यहाँ पे टीवी के साथ भी था, उस समय गेम बॉय जो वीडियो गेम्स थे उन सब के साथ ही था। लेकिन समय सर समय चीज़ें बदलती गई और आज के समय mobile phone आ गया। कुछ लोगों को यहाँ पे गेमिंग का रहता है जैसे बीजीएमआई का addiction रहता है, इसलिए काफ़ी जगह लिमिट वगैरह भी लगाई गई है कि यहाँ पे आप इतने समय तक ही खेल सकते हो और ज़रूरत से ज़्यादा आप लोग ना खेलें, क्योंकि कई बार ये हेल्थ के लिए भी नुकसानदायक चीज़ होती है।
इस टाइप की चीज़ें काफ़ी ज़्यादा चलती है। इवन काफ़ी सारे जो लोग होते हैं जिन्हें NoMoPhobia भी होता है। अब NoMoPhobia देखा तो एक साइकोलॉजिकल फियर है, जिसका मतलब ये है कि mobile phone ना होने का डर, कि अगर आपसे आपका mobile phone ना चले जाए तो इस चीज़ का जो डर लगा रहता है वो, और बार बार जो आप mobile phone को एक्सेस करते हो ना, शायद ये चीज़ इस चीज़ को बढ़ावा देती है। अब देखा तो चीज़ काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, लेकिन इसको सॉल्व कैसे किया जा सकता है? वेल, सॉल्व करने का कुछ बेसिक रीजन है। मतलब ऑब्वियसली है कि आप जो टाइम mobile phone पे स्पेंड कर रहे थे वो काम आप किसी और चीज़ पे स्पेंड करना चालू कर दीजिए। सबसे बेसिक चीज़ तो है कि लोगों के साथ बात कीजिए, बाहर घूमने जाइए, अलग अलग चीज़ आप ट्राई आउट कर सकते हैं। इसके साथ ही आप ये ट्राई कर सकते हैं कि mobile phone के अंदर एक दिन के लिए सभी नोटिफिकेशन ऑफ करके देखिए, उसके बाद काफ़ी बड़ा एक इंप्रूवमेंट मिलेगा। इसके साथ आप ये भी कर सकते हैं कि जिसे हम कहा जाता है कि सोशल मीडिया डिटॉक्सिफिकेशन, यानी कि अपने फ़ोन से सोशल मीडिया ऐप्स को एक दिन या दो दिन के लिए कंप्लीटली रिमूव कर दो और उसके बाद आप शाम को जाके अगले दिन उसको एक्सेस करो, तो हो सकता है कि आप चीज़ों से दोबारा से कैचअप कर पाओ। लेकिन एग्जैक्टली आप ये सोशल मीडिया डिटॉक्सिफिकेशन होता है ना, इसका यूज़ करके जो सोशल मीडिया ऐप्स की जो लत लग चुकी है आज के समय लोगों को, चाहे फेसबुक, Instagram, यूट्यूब हो गया या फिर रील चल रही है, जो आजकल तरह तरह के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आ गए जो बहुत ही ज़्यादा एडिक्टिव होते हैं, उनसे यहाँ पे छुटकारा पाया जा सकता है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इसके साथ एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये भी है कि आप क्या कर सकते हैं, अगर आपका जो बिजनेस है या जो काम आप करते हैं अगर वो सोशल मीडिया या फिर mobile phone से काफ़ी अच्छे तरीके से इंटीग्रेटेड है तो और उसके बाद भी आपको लगता है कि आपको mobile phone की काफ़ी ज़्यादा आदत लग चुकी है, तो एक छोटी सी टिप ये कि आप किसी पुराने फ़ोन को यहाँ पे यूज़ कीजिए जिसकी स्क्रीन छोटी हो, जो कि लैग करे, तो कई बार ऐसा हो कि mobile phone को चलाने का आपको मन ही नहीं करेगा। ये कुछ बेसिक चीज़ें जो आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके साथ ही बात की जाए तो यहाँ पे आईफोन के अंदर स्क्रीन टाइम देखने को मिलता है, android के अंदर आपको Digital Well Being देखने को मिलता है। आप देख सकते हैं आपने कितनी बार फ़ोन को अनलॉक किया, कितनी नोटिफिकेशन है, कितने घंटे आप mobile phone के ऊपर स्पेंड कर रहे हैं और कितने मिनट आपने कौन कौन सी सोशल मीडिया ऐप्स पे आप एक्टिव रहे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है, जिससे आप क्या कर सकते हैं, आप डिसाइड कर सकते हैं कि हाँ आपको लग रहा है कि प्रॉब्लम है और वहाँ पे आप टाइम लिमिट भी कर सकते हैं और आगे चल के जो दूसरे प्रोडक्टिव टास्क होते हैं वहाँ पे भी जा सकते हैं। यहाँ पे आप डू नॉट डिस्टर्ब कर सकते हैं, अगर आप कोई पेरेंट है तो अपने बच्चों के लिए पेरेंटल लॉक वगैरह लगा सकते हैं, अलग अलग चीज़ें कर सकते हैं जिससे mobile phone पे जो टाइम है वो लिमिट हो जाए। इवन देखा तो गूगल ने भी काफ़ी सारी अपनी ऐप्स में चीज़ इंप्लीमेंट करी, अगर ज़रूरत से ज़्यादा आप यूट्यूब देखते रहो तो आपको वार्निंग भी देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। इवन काफ़ी सारी जो smartphone बनाने वाली कंपनीज है वो भी आज के समय में यही कर रही है कि mobile phone देखा जाए तो एक चीज़ अच्छी है, लेकिन उसके कारण जो लोग addiction का शिकार हो रहे हैं ना, इस चीज़ को किस तरीके से कम किया जाए और mobile phone एक हद से ज़्यादा यूज़ ना करने लगे लोग, तो इस चीज़ को, यानी कि किसी भी चीज़ का अगर आप एक हद तक आप यूज़ करते हो तो वो एक अच्छी चीज़ है, लेकिन जब वो हद क्रॉस हो जाती है ना तब जाके प्रॉब्लम आती है। तो अच्छी चीज़ है कि आप लोग अपने फ़ोन के अंदर अगर android फ़ोन यूज़ करते हो एक बार Digital Well Being जाकर एक बार ऐप देखें, वो सेटिंग्स के अंदर मिल जाती है आजकल हर फ़ोन के अंदर, और उसके अंदर आपको एग्जैक्टली पता लग जाए कि आप जो कौन सी ऐप है वो कब यूज़ कर रहे हैं, कितना यूज़ कर रहे हैं, और आप उसके बाद डिसाइड कर सकते हैं कि आपको एग्जैक्टली इसके छुटकारा पाना है कि नहीं पाना, और आप mobile phone addiction के शिकार हैं नहीं। क्योंकि काफ़ी सारे लोग हैं Addiction mobile phone का होता है लेकिन मानते नहीं और उसके पीछे लगे रहते हैं जब तक लोगों को सच्चाई बता ना जाए, लेकिन जब तक उन्हें बात पता चलती ना तब तक काफ़ी देर हो चुकी होती है। यार ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है सोचने वाली। तो सोच रहा था इस भी टॉपिक पे वीडियो बनाया जाए, smartphone addiction भी, क्योंकि smartphone के बारे में हम काफ़ी सारी बातें करते रहते हैं, लेकिन इसका एक जो नेगेटिव साइड भी है वो भी लोगों को यहाँ पे जानना काफ़ी ज़्यादा जरूरत है। तो दोस्तों वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू आपको वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.